नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। IPL 2025 से पहले इस वक्त टीमों में खलबली मची हुई है। कई सारी टीमों में इस वक्त उलटफेर की गुंजाइश नजर आ रही है। जैसे आप लखनऊ की बात कर लीजिए, केकेआर की बात कर लीजिए, आप मुंबई की बात कर लीजिए, आरसीबी की बात कर लीजिए, चेन्नई की बात कर लीजिए, गुजरात की बात कर लीजिए, तमाम टीमों में इस वक्त बहुत बड़े बदलाव के संकेत मिल रहे हैं। आ, क्योंकि आ, mega auction होना है। mega auction से पहले कई सारी टीमें आ, अपने तमाम मतलब कोचिंग स्टाफ को दिल्ली के देखिए, रिकी पॉन्टिंग चले गए हैं। आ, उसके बाद में आप चेन्नई की बात कर लीजिए, महेंद्र सिंह धोनी की चर्चा हो रही है। आरसीबी की बात कर, कर लीजिए, चर्चा हो रही है कि केएल राहुल वहां पर जा सकते हैं। मुंबई की बात कर लीजिए, वहां पर चर्चा हो रही है कि हार्दिक को हटाकर रोहित को दोबारा से कप्तान बनाया जाएगा। केकेआर में तो पूरा ही उलटफेर हो गया, गौतम गंभीर भी चले गए, अभिषेक नायर भी चले गए। अब कौन आएगा, कैसे पूरा सिचुएशन बनेगी, ये एक बार देखने वाली बात होगी। राहुल द्रविड़ की चर्चा चल रही है भाई साहब राजस्थान में जाने की। इस तरीके की बहुत बड़ी उठापटक है। तो एक उठापटक भाई साहब इस वक्त गुजरात की भी चल रही है। आ, आपने खबर सुनी होगी, क्योंकि गुजरात का मालिकाना हक तो बदल गया, तो आप लोगों को पता ही है गुजरात का मालिकाना हक चला गया। अब ऐसे में खबर यह है कि गुजरात की टीम का मालिकाना हक तो चला गया, नाम बदल गया, बदल सकता है, हो सकता है कि खबर यह है कि कप्तान भी बदल जाए, लेकिन कोचिंग स्टाफ को लेकर भी बहुत बड़ी खबर है। आशीष नेहरा को लेकर खबर थी कि आशीष नेहरा को गुजरात बाहर निकालेगी, लेकिन पूरा अपडेट क्या है? अब अपडेट ये है कि जो विक्रम सोलंकी हैं, डायरेक्टर ऑफ क्रिकेट जो हैं गुजरात के, और आशीष नेहरा जो कोच के तौर पर हैं, तो जाहिर तौर पर इन दोनों को लेकर खबर ये थी कि इन दोनों ने गुजरात की टीम को बढ़ाने में, कामयाब बनाने में बहुत अहम भूमिका निभाई थी। विक्रम सोलंकी और आशीष नेहरा की जो जोड़ी थी, इन दोनों ने गुजरात के लिए बहुत बेहतर काम किया था। टीम को बनाने में, जब शुरुआत में टीम बनी थी उस वक्त अच्छे खिलाड़ियों को लाना, अच्छे खिलाड़ियों को खिलाना, प्लेइंग इलेवन बनाना, रणनीति बनाना, इसमें आशीष नेहरा का बहुत बड़ा योगदान माना जाता था। लेकिन अब खबर यह थी कि आशीष नेहरा को बाहर निकाला जाएगा। अब अपडेट जो आया है वो ये आया है कि विक्रम सोलंकी को निकाला नहीं जाएगा। विक्रम सोलंकी अभी भी गुजरात की टीम का हिस्सा रहेंगे, वो अभी भी डायरेक्टर ऑफ क्रिकेट रहेंगे गुजरात की टीम का। विक्रम सोलंकी कहीं नहीं जा रहे हैं, क्योंकि उनके काम से ऐसा माना जा रहा है कि जो नया मालिकाना मालिक हैं वो खुश हैं। आशीष नेहरा को लेकर अभी चर्चा चल रही है। आशीष नेहरा पर अभी कोई गुजरात ने आखिरी फैसला नहीं किया है। आशीष नेहरा को लेकर अभी चर्चा चल रही है, उनसे बातचीत चल रही है और ये देखा जाएगा कि क्या आशीष नेहरा खुद गुजरात में रुकना चाहते हैं, क्योंकि आशीष नेहरा ने काबिलियत अपनी दिखाई है, उन्होंने अपनी दम दिखाया है, गुजरात को एक बार चैंपियन बनाया, दूसरी बार फाइनल में पहुंचाया, ये आशीष नेहरा ने दिखाया है दम अपनी अपनी काबिलियत के दम पर। तो अभी आशीष नेहरा को लेकर गुजरात ने कोई आखिरी फैसला नहीं लिया है। जो बड़ा अपडेट है वो ये है कि गुजरात की टीम आशीष नेहरा को रखना चाहती है, लेकिन अभी आशीष नेहरा से बातचीत चल रही है। अब ये देखना होगा कि किस तरीके से बातचीत बनती है।
लेकिन जिन चार खिलाड़ियों को गुजरात रिटेन करेगी उन चार खिलाड़ियों को लेकर भी बहुत बड़ा बवाल मचा हुआ है। ShubhmanGill जाहिर तौर पर बड़े सुपरस्टार हैं, ShubhmanGill रहेंगे, लेकिन खबर है कि मोहम्मद शमी को रिलीज करने वाली है गुजरात की टीम। मोहम्मद शमी का एक बयान भी आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर गुजरात की टीम मुझे रिलीज करती है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं जहां भी जाऊंगा, जिस टीम में भी जाऊंगा वहां पर बेहतर परफॉर्मेंस करके दिखाऊंगा। शमी के इस बयान के बाद ये संकेत मिले थे कि शायद गुजरात की टीम आ, उन्हें निकालना चाहती है। तो आ, अगर गुजरात की टीम शमी को निकालेगी तो जाहिर तौर पर बहुत बड़ा झटका गेंदबाजी के तौर पर आ, लगने वाला है गुजरात की टीम को, क्योंकि गुजरात की टीम के पास कई सुपरस्टार खिलाड़ी हैं, जैसे कि आप राशिद खान की बात कर लीजिए, राहुल तेवतिया को शायद गुजरात की टीम ना निकालना चाहे क्योंकि कई सारे मुकाबले आखिरी ओवर्स में जाकर राहुल तेवतिया ने जिताए हैं। डेविड मिलर इनके पास हैं, राशिद खान इनके पास हैं, बहुत सारे बेहतर खिलाड़ी, साई सुदर्शन इनके पास है जो आने वाले वक्त के बड़े सुपरस्टार होनार खिलाड़ी हैं, और ShubhmanGill तो कप्तान के तौर पर इनके पास ही हैं। तो जाहिर तौर पर गुजरात की टीम भी फंसी हुई है कि किन चार खिलाड़ियों को रिटेन किया जाए। तो आपका गुजरात की टीम को लेकर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि आशीष नेहरा के निकलने के बाद वास्तव में गुजरात की टीम टूट जाएगी और आशीष नेहरा को गुजरात को नहीं निकालना चाहिए, और गुजरात को कौन से चार खिलाड़ियों को रिटेन करना चाहिए, ये भी बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि हर टीम के अपडेट लगातार आप लोगों को मिलते रहेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you very much.